कॉफ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन टेबल स्पून कॉफ़ी लिया है और ये नेस्कैफ़े ब्रांड का है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और जितना मैंने कॉफ़ी लिया है उसका डबल मैंने यहाँ पे चीनी लिया है। तो मैंने यहाँ पे छः टेबल स्पून चीनी लिया है, तो चीनी की क्वांटिटी डबल रखेंगे। और मैं यहाँ पे ले रही हूँ हाफ़ कप गर्म पानी। पानी बिल्कुल गर्म होना चाहिए, पूरा पानी यूज़ नहीं करेंगे। मैंने यहाँ पे लिया है एक स्टील की कटोरी और ये विस्क लिया है। अगर आपके पास कांच का कटोरी है तो कांच का कटोरी भी ले सकते हैं। और इसी विस्क से हम कॉफ़ी को फेंटेंगे और बिल्कुल झाग वाली कॉफ़ी बन के रेडी होगी। आप देखिएगा आगे वीडियो में। तो सबसे पहले मैं कॉफ़ी डाल लेती हूँ इसमें, चीनी डाल लेंगे और हमने जो पानी लिया है पानी डालेंगे। हमें यहाँ पे गर्म पानी का यूज़ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पे पहले तीन टेबल स्पून पानी ऐड करूँगी, फिर बाद में और पानी ऐड करेंगे जब पानी की ज़रूरत होगी तब। बस अब इसको हम मिक्स करना स्टार्ट करेंगे। और देखिए इसको ऐसे मिक्स करते रहेंगे। गर्म पानी डालने से क्या होगा कि जो चीनी है वो जल्दी से पिघल जाएगी और बहुत ही अच्छा इससे कलर भी आ जाता है, एकदम शाइनिंग कलर आता है गर्म पानी का यूज़ करने से। अब इसको ऐसे ही फेंटते रहना है। ये देखिए कॉफ़ी को फेंटते हुए मुझे एक मिनट हो गए हैं और देखिए इसका जो कलर है पूरी तरह से चेंज होने लगा है। अभी थोड़ा सा ही गाढ़ा हो गया है तो मैं इसमें और पानी ऐड करूँगी एक टेबल स्पून। तो मैंने तीन टेबल स्पून पहले यूज़ किया था और एक टेबल स्पून अभी मैं यूज़ कर रही हूँ। फिर से इसको मिक्स करेंगे। और ये देखिए इसको फेंटते हुए मुझे तीन मिनट हो गए हैं और कलर देखिए काफ़ी शाइनिंग कलर आ गया है इसमें। तो अभी इसको फिर से फेंटना स्टार्ट करेंगे क्योंकि अभी काफ़ी पतला है ये। और ये देखिए फ्रेंड, कॉफ़ी को फेंटते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं और कलर देखिए पूरी तरह से चेंज हो गया है, बिल्कुल लाइट कलर में आ गया है ये। और इसको देख के बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि हमने इसको हैंड ब्लेंडर से फेंटा है। अभी हम इसको थोड़ा सा और गाढ़ा करेंगे और क्रीमी बनाएँगे इसे। और ये देखिए बस लास्ट में मैं इसको और एक से दो मिनट और फेंट लूँगी ताकि और ज़्यादा क्रीमी और झाग वाली हो जाए। तो टोटल मुझे इस तरीके से सिर्फ छः से 7मिनट लगे हैं इसको फेंटने में और हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिला है मुझे। ये देखिए बिल्कुल जैसे हम लोग इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही इसका टेक्सचर आया है और वैसा ही एकदम ये गाढ़ा हो गया है, एकदम झाग वाला। तो अभी बिल्कुल रेडी है कॉफ़ी बनाने के लिए।
ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसको एक अलग बाउल में निकाल लूँगी और इसको स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में पंद्रह दिनों के लिए। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। जब भी आपका मन करे कॉफ़ी पीने का, बस आप इस क्रीम को निकालिए, डालिए और गर्म दूध डालिए और कॉफ़ी बन के रेडी हो जाएगा। और मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था कि हैंड ब्लेंडर से इतना अच्छा रिज़ल्ट मिल सकता है। कई बार तो ऐसा हुआ कि मैं खुद कप में लेकर के इसको बनाती थी और मुझे ऐसा रिज़ल्ट नहीं मिला था। पर यकीन मानिए, आप इस तरीके से बनाएँगे तो आपको हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट मिलेगा। बहुत ही अच्छी कॉफ़ी बन के रेडी होगी। और आपको देख के ही पता चल रहा होगा। अब मैं इसे फ्रिज में स्टोर कर लूँगी और ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी क्रीमी बनी है ये। अब हम इसे रेडी करेंगे तो मैंने यहाँ पे ये कप ले लिया है। अब इसमें मैं वन एंड हाफ़ टी स्पून ये कॉफ़ी डालूँगी। पहले नीचे कॉफ़ी डाल लेंगे। पहले वन टेबल स्पून डाला है मैंने, फिर हाफ़ टेबल स्पून ऐड करूँगी मैं इसमें। अब मैं इसमें बॉईल किया हुआ मिल्क ऐड करूँगी। मिल्क को पूरा ऊपर तक नहीं भरेंगे क्योंकि अभी ऊपर भी कॉफ़ी ऐड करना है। हल्का सा इसको मिक्स करेंगे पहले। अभी मैं और इसके ऊपर दो टेबल स्पून कॉफ़ी ऐड करूँगी। डाल करके हल्का सा इसको मिक्स कर लेंगे ताकि जो झाग है वो अच्छे से बनकर आए। और लास्ट में और एक टेबल स्पून ऐड करूँगी। बस अब लास्ट में इसको हल्का हल्का मिक्स कर लेंगे ताकि जो झाग है वो अच्छे से बन के आए। अब लास्ट में मैं इसके ऊपर थोड़ा सा Coffee Powder स्प्रिंकल कर दूँगी। तो लीजिए हमारा विंटर का जो स्पेशल कॉफ़ी होता है वो बन के रेडी हो गया है, बिल्कुल कैफ़े स्टाइल Cappuccino. तो आप भी घर पर कॉफ़ी बनाइए अब बिना किसी झंझट के, ना आपको इलेक्ट्रिक ब्लेंडर की ज़रूरत है, ना मिक्सर की ज़रूरत है। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये कॉफ़ी की Recipe पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कॉफ़ी बनाने का ये तरीका आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को ज़रूर हिट करिएगा।